हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एस्पिरेंट्स में। यूपीएससी से रिलेटेड करंट अफेयर हम डिस्कस करने वाले हैं, जो कि रिलेटेड है आपका Panjurli से। Panjurli क्या है ये हम आपको यहाँ पे दिखा देते हैं। देखिए, मुखौटा होता है एक, जो कि बोर के मुंह के आकार होता है। बोर क्या होता है, जंगली सुअर होते हैं, इन्हीं के मुंह के आकार का एक ढांचा बनाया जाता है जिसको Panjurli कहा जाता है। फिलहाल यूपीएससी के लिए ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा मायने रखती हैं और इसको पूछा भी जा सकता है इस बार के एग्जाम्स के लिए। अगर आप ध्यान में रख के इसको पढ़ते हैं, खासकर प्रीलिम्स में आपके लिए काफ़ी सहायक हो सकता है। तो ये बोअर ऑफ kantara, kantara जो फिल्म में दिखाया गया है सुअर, जंगली सुअर को कि किस प्रकार से वो जंगल में भागता है, उसी प्रकार से ये इसका significance क्या है और इसके पीछे जो कहानी है वो भी हम डिस्कस करेंगे। फिलहाल आपने अगर फिल्म नहीं देखी है तो ये देख लेंगे तो थोड़ा आसान हो जाएगा आपके लिए इसको समझना। अब देखिए Panjurli होता क्या है, ये संग्रहणी, ध्यान रखिएगा कि घर में इसको रखा भी जाता है, बहुत सारे लोग इसको खरीद के रखते हैं घर में। जितना महंगा धातु से इस मुखौटे को बनाया जाएगा उतना ही महंगा ये होगा। अब इसको बहुत सारे लोग घर में खरीद के रखते हैं और जो कोल पूजा होती है, कोला आपने उस फिल्म में देखा होगा कि कोला जो बोलते हैं लोग, यानी कि वो पूजा का समय जब वो भूत जो होता है, उस जो पंडित होता है उस समय, पंडित नहीं कह सकते, वहाँ का जो पुजारी होता है लोकल, उसके ऊपर जब हावी होता है तो उसी को Panjurli के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है, कोला के रूप में सेलिब्रेट किया, किया जाता है, माफ़ करिए। Panjurli एक मुखौटा होता है और पूजे जाने वाले नर जंगली सुअर, ध्यान रखिएगा जो सुअर जो होता है वो नर होता है, क्योंकि इसको बहुत लोग भगवान विष्णु का अवतार भी मानते हैं। लेकिन कहानी जो संबंधित है वो बहुत ही दिलचस्प है, यहाँ पे आप कहानी मैं अभी बताता हूँ। अब देखिए तुलु में Panjurli का अर्थ होता है जंगली सुअर की संतान। तुलु क्या होता है, तुलु एक लोग होते हैं या फिर एक भाषा भी है जो कर्नाटक और केरल के बीच देखी जाती है। कर्नाटक के दक्षिणी जबकि केरल के मालाबार और उत्तरी क्षेत्रों में ये तुलु भाषा का प्रचलन हम देखने को पाते हैं। ध्यान रखिएगा ये जो तुलु भाषा है वो द्रविड़ियन भाषा का ही एक रूप है, तो आप ध्यान रखिएगा द्रविड़ियन भाषा का ही रूप है, इसमें बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है कि तुलु, अगर तुलु भाषा के बारे में पूछा जाए। Tululand में जंगली सुअरों को किसान की खेती को नष्ट करने के लिए भी जाना जाता है। अब ये जो सुअर होते हैं इनको माना जाता है कि वहाँ जो लोग खेती करते हैं वहाँ पे ये सुअर अगर बड़ी मात्रा में किसी खेत में आ जाते हैं तो वो सुअर क्या करते हैं कि खासकर पौधों को, जो पौधे होते हैं उनके जड़ों को खोदकर खाते हैं। इसके अलावा मल भी खाते हैं। इसकी वजह से बहुत सारा जो खेतों में फसल होता है वो नष्ट हो जाता है। अब यही ध्यान रखिएगा, यही जो चीज़ है वो इस कहानी से भी संबंधित है।
कहानी क्या है, देखिए कहानी के रूप में अगर हम देखें तो देवी पार्वती ने एक बार क्या हुआ कि जंगली सुअर, इसी जंगली सुअर के एक संतान को अपने पालतू जानवर के रूप में उठा लाया। अब क्या हुआ कि वो बहुत ही शरारती था, Kailash के उद्यानों को उसने एक बार बहुत ज़्यादा नष्ट कर दिया। इससे भगवान शिव जो है वो क्रोधित हो गए और उस जंगली सुअर का वध कर दिया। बाद में पार्वती जो थी वो इससे काफ़ी नाराज़ हुई और फिर शिव को क्या करना पड़ा, उसकी आत्मा को फिर से वापस लाना पड़ा जीवन के रूप में। और बाद में इसी को कहा गया कि ये बुराई पर अच्छाई की जीत हुई। इसी रूप में इसको मनाया भी जाता है। इसके अलावा जो भूत पूजा या फिर जिसको कोला कहा जाता है उसके बारे में भी ध्यान रखिएगा कि Tululand में ही इसको मनाया जाता है। Tululand यानी कि कर्नाटक का Mangalore, Udupi, Kundapura इन जिलों में के आसपास और केरल के उत्तरी मालाबार में इस भूत पूजा का प्रचलन देखने को पाते हैं, जो कि सामाजिक सांस्कृतिक जीवन का एक मुख्य हिस्सा है इन लोगों के लिए। कुछ लोगों का ये भी मानना है कि भूत पूजा की उत्पत्ति जो है वो हिंदू धर्म से भी पुरानी है। अब ऐसा देखिए, बहुत सारे ऐसे जो आदिवासी है या मूलवासी हैं जो भारत में पहले से रह रहे हैं, उनका धर्म जो है, धर्म नहीं कह सकते, उनका जो अपने कुल देवी की पूजी पूजा करना, अर्चना करना, वो अगर हम बात करें हमारे हिंदू धर्म से तो उनसे काफ़ी पुराना है। इसके अलावा और भी जो धरती पे धर्म है, अगर हम उनको मूलवासियों या आदिवासियों से तुलना करें तो वो जो अपने कुल देवता की पूजा करते हैं उनसे बहुत ही नया है। यानी कि उनकी जो देवी देवता हैं बहुत ज़्यादा पुराने हैं। और वो देखिए किसी मूर्ति की पूजा नहीं करते हैं, बेसिकली वो पूजा करते हैं कुछ प्राकृतिक चीज़ों का, जैसे कि पहाड़ हो गया उसी को पूज रहे हैं, पत्थर हो गया उसी को पूज रहे हैं, या फिर पेड़ पौधों की पूजा करना, अर्चना करना, या फिर अमूर्त रूप में किसी चीज़ की पूजा करना। जैसे कि आपके ऊपर कोई चीज़ हावी हो रहा है और आप उसको एक ईश्वर के रूप में जानते हैं कि आपको ऐसा एहसास होता है कि आपके ऊपर कोई ईश्वर हावी हो रहा है, आपके ऊपर कोई नेचुरल शक्ति हावी हो रही है, ऐसे चीज़ें भी वो लोग पूजा और अर्चना के रूप में करते हैं। इसके अलावा भूत एक दिव्य ईश्वर आत्मा, ईथर आत्मा के रूप में भी जाना जाता है। ईथर आत्मा क्या होता है कि कोई आपका उपासक है और आप बहुत शक्तिशाली हैं तो आप अपने उपासकों की रक्षा करते हैं, इसी को ही ईश्वर या फिर ईथर आत्मा या पूजन भी कहा जाता है। अब जो भूत होता है या फिर कोला, मूर्त और अमूर्त दुनिया में को एक साथ लाने का भी प्रयास है। मूर्त और अमूर्त का आप फिल्म अगर देखेंगे तो आप किस प्रकार से इसको समझ सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि जब देखते हैं आप वो कोला जो पूजा होता है उसमें जब एक्टर जो होता है वो डांस करता रहता है, या फिर जो हम कह सकते हैं कि जो वहाँ का पंडित होता है, कह सकते हैं ना पंडित या फिर जो भी वहाँ पूजन करने वाला हो इंसान होता है, जब वो पूजन कर रहा होता है अचानक से उसके ऊपर हावी होता है, तो जो हावी होता है वो अमूर्त दुनिया से आता है, उसको कोई छू नहीं सकता, वो एक आत्मा कह सकते हैं उसको। जबकि मूर्त होता है कि हम लोग मूर्त हैं, यानी कि हम लोग किसी को दिखते हैं, कोई हमें महसूस कर सकता है तो उसे हम मूर्त मानते हैं। तो इसी के बीच का एक कॉम्बिनेशन लाने का प्रयास किया जाता है इस कोल पूजा के माध्यम से। अब अगर हम कर्नाटक और केरल के आसपास देखें तो करीब 350 प्रकार के भूत हैं जिन्हें टोटमिक मूल रूप में वर्गीकृत किया गया। टोटमिक क्या होता है? देखिए, पूजा भी दो प्रकार की होती है, या तो आप ईश्वर की पूजा कर रहे हैं या फिर पूजा इसलिए कर रहे हैं कि आपको जन तंत्र मंत्र का ज्ञान चाहिए। तो दो प्रकार की पूजाएं भी हम अक्सर हम देखने को पाते हैं, खासकर अपने इंडिया में हम इस प्रकार की चीज़ें देखने को पाते हैं। तो ये जो कोल पूजा है वो एक प्रकार का टोटमिक पूजा ही माना जाता है। और कुछ लोगों का यह भी मानना है कि भूत, ये भूत जो हैं वो गणों, अनुयायियों और भगवान शिव के भक्तों के संप्रदाय से भी हैं। अब इसके अलावा देखिए, ये चीज़ तो नहीं पूछा जाएगा कि भगवान भगवान के बारे में, लेकिन आपसे इस मुखौटे के बारे में पूछा जा सकता है, कोल लोगों के बारे में पूछा, कोल पूजा के बारे में पूछा जा सकता है, उसके अलावा Tululand के बारे में पूछा जा सकता है। इन चीज़ों के बारे में आपको नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब दैवज्ञ या प्रतिरूपणकर्ता क्या होता है ये भी समझ लेते हैं। ऐसे पुजारी जो इन भूतों की आज्ञाओं का संप्रेषण के लिए दैव या प्रतिरूपणकर्ता के रूप में कार्य करते हैं। सामंती काल में भूटा कोल ने न्याय प्रदान करने के लिए एक मंच के रूप में कार्य किया था। तो भूटा कोल जो थे वो एक व्यक्ति थे जिन्होंने इस चीज़ को आगे बढ़ाया था। आप देखेंगे फिल्म में ही अगर, तो जो पुजारी था वो उसके ऊपर वो देवता जो होता है वो हावी होता है और दैवज्ञ या प्रतिरूपणकर्ता के रूप में कार्य करवाता है अपना उससे। यानी कि आप देखते हैं फिल्म में जब न्याय होता है, अंतिम में एक्टर जो होता है वो सभी को मारता है, जो भी उसके अनुयायी होते हैं उनको, अनुयायियों को परेशान करने वाले लोगों को वो किस प्रकार से दंडित करता है। तो न्याय का एक प्रतिबिंब भी इसको माना जाता है कोल पूजा को। ग्रामीणों और भक्तों के साथ साथ प्रतिरूपणकर्ता द्वारा कब्जा, ट्रांस या संवाद ऐसे समारोहों में तीन मुख्य भाग होते हैं। आपने देखा होगा कि बहुत सारा वेशभूषा भी यहाँ पे ध्यान दिया जाता है। वो जो पुजारी होते हैं उनका पूरा प्रतिरूपण किया जाता है, उनको बदल दिया जाता है, उनको बहुत सारे वेशभूषा और सामग्री प्रदान की जाती है। इसके अलावा भूत मुखौटे इनमें सबसे अधिक पूजनीय और लोकप्रिय भी माना जाता है और आत्माओं के प्रतिनिधित्व के रूप में मंदिरों, ध्यान रखिएगा मंदिरों स्थान में भी पूजा किया जाता था। तो ये था, ध्यान रखिएगा आप लोग, बहुत ही इंपॉर्टेंट है।